हेलो दोस्तों स्वागते आपका माय फार्माटिप से यूट्यूब चैनल पर आजम शुड़ों में क्लोसिप क्रीम के बारे में पुरिजन कर लेने वाले क्लोसिप क्रीम का मुक्यतों पोयोग वंगलिट फिक्षिन के समस्यां दूर करने में किया चता है आएए इस क्रीम के बारे में और अधिक विस्तार से जानते हैं इस क्रीम कैसे काम करती है का इस्तमाल होती है इस क्रीम के क्या बेनिफिट है क्या साइट इफिक्ट है इस क्रीम से जुड़े सभी सावलों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे तो वीडियो को ला मुझूद कंटेन के बारे में क्लोसिप क्रीम में कोट्रिमाजुल IP 1% बेंजुल आलकॉल IP 1% यह कंटेन समझते इसमें मुझूद कोट्रिमाजुल यह ड्रग एंटिफंगल ड्रग के क्लास में आता है यह बॉड़ी में मुझूद फंगस को प्लोट्रिक लेयर बाने से रोकता है और और उन्हें बढ़ने से भी रोकने का काम करता है बात करते हैं इस एक ऑफिस्यतर से किन्दक्री tit さं कि नक्रेन करने के लिए यूज्ड करते हैं यह ड्रेक्टर सहाँ एक आम बात होती है मनुश्यों में फंगल इंफेक्शन तब होता है जब बोड़ी में किसी हिस्से में फंगस लग जाती है और यह इतने बढ़ जाती है कि हमारा इम्मून सिस्टम उससे लड़ने पाता है तब डॉक्टर इस क्रिम का इस्तमाल उस समस्या को दूर करने के लि इंफेक्शन पैदा कर सकता है Candida infection आपके खुँ से शरिड में अने हिस्सों में भी फाइल सकता है इस समश्या गो दूर करने के लिए बी डॉक्टरो के स्क्रिम का इस्तमाल करते है इसे Athlete Food की समश्या दूर करने के लिए बी डॉक्टर्योज़ करते है ऐतलिट-फूट ये फंगर इंफेक्शन होता है जो आम तोर पर पेरों के उंगलेव के बीच में होता है या आम तोर पर उन लोगों को जादा होता है जिनके पेर फिटिंग जुतों में जादा रहते हैं और उनको पसीना जादा आता हो इसे दाथ खास-कुजली की समस्याद दूर करने के लिए भी यूज किया जाता है यदि आपकी स्कीन में कोई कट या खरुज लगी हो तो आपको इससे स्कीन इंफेक्शन हो सकता है जब आपकी तौचा इंफेक्ट होती है तब आपको पचामी जलन लाली मांग खुजली या फिर परस निकलना आदी जैसे लक्ष फंगर इंफेक्शन है जो आपके जैनांग जांगों के अंदर वाले हिस्से में या फिर सीट में हो सकता है बॉड़ी के यह हिस्से ढखे हुए रहते हैं जिससे इनमें पसी ना आता है फंगस से यहां खुजली दाट लाल चातर तक ते जो गोलाकार के भी हो सकते हैं इस स की समशदूर करने के लिए बीड़्यों करते बात करते सब फंगर इंफेक्शन के लकशेन में सकीन में डार्य होना सकीन का कुछ सफित नरौ सब्सके साथ दाने वन इंफेक्शन वाली स्कीन से सफित पाउडर की तरह बदारतन निकलना यह कुछ सबंगर होना फंगल इंफिक्षिन वाली जगह पर परस के साथ दाने होना इनफिक्षिन वाली यादरेकेड़्या स्ँद्टो इस क्रीं का-इस्तेमाल करने का तरीका आपकी समस्या पर निरिदारे तरीता हैं आप अपने डॉक्टर के साला से इस क्रीम को इंफेक्शन वाली जगह पर थोड़ी सी मात्रा में लेकर दिन में एक से दो बार या फिर रात को सोते समय लगा सकते क्या सकते और या आपको इस क्रीम में मुझत कंटेंस या अलर्जी तो आपको बता के कुछ साइड इफेक्ट सो ततर से संपर्क करें इस क्रीम के इस्तमाल से आपको मितली उल्टी राशिस होना ऐलर्जी जलन रणो सकीन लालbon ये कुछ साइड हो सकते precaution, इस क्रीम को यूज करते से में स्यावधानिया अगर आपको इस क्रीम की इस्तमाल से कोई साइड फिक्ट हूद आए या फिर आपको इस क्रीम में मुझच गन्टेइन स्यालर्जी तो आपी में इस क्रीम का यूज नगारे अगर आप पहले से ही कोई अन्य क्रीम या ओइन्मेंट इस्तमाल कर रहे हो तो उसकी सुचना अपने डॉक्टर या फार्मसिस्ट को आवशिदे इस वज़े से इस क्रीम का ड्रग इंट्रेक्शन होने की संबावना कम हो दिये अगर आपको स्कीन से जुड़ी कोई अन्य प्राब्लम हो या फिर आपकी स्कीन सेंसिटी हो तो उसकी सुचना अपने डॉक्टर को आवशिदे इस क्रीम का इस्तमाल हमेशा तोचा साफ कर गए ही यूज करे दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और My Pharma Tips YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर आपको हमेशा medicine news मिलते रहेंगे Thank you for watching this video